तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं शोथ के बारे में। शीत शोथ यानी बिवाई फट जाना, चिलब्लेन्स के बारे में। जो दोस्तों बहुत लोगों की एड़ियाँ फट जाती हैं ना, ठंडी के मौसम में अक्सर फट जाया करती हैं। तो दोस्तों आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। पोषक तत्वों के अभाव से दोस्तों ठंड के समय में एड़ियाँ फटने लगती हैं। सब काफ़ी सारे लोग आजकल इससे परेशान हैं। तो दोस्तों जो जिसकी मोटी त्वचा होती है वो जल्दी फटने लग जाती है और जो फटने के बाद में दोस्तों उसमें दोस्तों पैर की एड़ी में, तलवों में आदि में फट जाती है जगह जगह पे और उसमें बहुत अधिक जलन होता है और उसके बाद में दर्द भी होता है, चलने पे बहुत ज़्यादा कठिनाई होती है दोस्तों, पेनफुल होता है एकदम, बहुत ज़बरदस्त पेन होता है उसमें और बर्दाश्त से बाहर हो जाता है एकदम और चलने फिरने में भी दिक्कत होती है दोस्तों। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा। अगर इसमें कौन सी एलोपैथिक मेडिसिन कब कैसे यूज करी जाती है वो आपको आप बताएंगे अब हम। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पे। अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे नए हैं दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को भी शेयर करें ताकि सभी का हेल्प हो सके। तो दोस्तों एक आता है जेड जी क्रीम आता है, वो आपको दिन में तीन बार जो जिस जगह पे फटी हुई है एड़िया या और कहीं फटा हुआ है तो दोस्तों आप उस पर अप्लाई करिए। दो दिन में तीन टाइम अप्लाई करना है उस पर, उस पर लगाइए दोस्तों, आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाएगा। और हमेशा दोस्तों आप socks and boots, boots and socks दोनों पहन के रखिए, यानी जूता और मोज़ा हमेशा लगा के रखिए दोस्तों ये दवा लगाने के बाद में। और देखेंगे कि आपको दूसरे तीसरे दिन से ही रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा, एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगा दोस्तों। और दूसरा है दोस्तों इलेक्ट्रोसिन टैबलेट आता है। इलेक्ट्रोसिन टैबलेट आपको दोस्तों सौ एम जी का लेना है और वो आपको सुबह शाम खाना खाने के बाद में खानी है दोस्तों, दो टाइम बीडी खानी है। और दोस्तों बच्चों को आप 25 से 50 एम जी तक दे सकते हैं, छोटे बच्चों को आवश्यकता अनुसार दें दोस्तों। और उसके बाद में दोस्तों एक क्रैक क्रीम आता है, वो भी आप चाहे तो लगा सकते हैं दोस्तों, उसका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है। तो दोस्तों आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से क्रैक क्रीम मिल जाएगा, वो क्रीम आप ले आइए और जिस जगह पे फटी है दोस्तों वहाँ पे आप धीरे धीरे हल्के हाथ से अप्लाई कीजिए और बेहद रिलीफ मिलेगा उसमें, हंड्रेड परसेंट दोस्तों सही हो जाएगा, चिंता छोड़ दीजिए बिल्कुल। और आपकी भी एड़िया एड़िया या हाथ सुंदर दिखने लगेंगे, अच्छे दिखने लगेंगे दोस्तों। तो आप जो हमने बताया दोस्तों ये कीजिए, इसके बाद में बताइए आपको कैसा फील हुआ, कैसा मतलब रिलीफ मिला, क्या हुआ। दोस्तों अगर आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हैं।
तो इसी में दोस्तों आगे आपको मैं घरेलू उपचार भी बताऊंगा, आप वो भी चाहे तो कर सकते हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा। और इसी के साथ में दोस्तों एक जिंकोफर लिक्विड सिरप आता है, वो भी ज़रूरी है दोस्तों, आप वो भी इसी मेडिसिन के साथ में आप लेते रहिएगा। पंद्रह एम एल सुबह में लेना है, पंद्रह एम एल शाम को लेना है। छोटे बच्चे हैं तो उनको पाँच पाँच एम एल सुबह शाम दे सकते हैं, खाना खाने के बाद में लेना है दोस्तों। ये इसमें जिंक ज़्यादा होता है दोस्तों, और जिंक की कमी से और कुछ विटामिन्स की कमी से दोस्तों एड़ियाँ फट जाया करती हैं। तो कोई बड़ी बात नहीं है, चिंता की बात नहीं है दोस्तों, एकदम हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, पहले जैसा एकदम आपका खूबसूरत दिखने लग जाएगा दोस्तों। तो आप ये भी करिए और ये सिरप लेते रहिए दोस्तों दोनों टाइम खाना खाने के बाद में। और आपको थोड़ा सा घरेलू उपचार जान लेते हैं दोस्तों, थोड़ा सा मार्केट से या कहीं से या जो मधुमक्खियाँ छत्ता लगाती हैं दोस्तों, उससे मोम निकलता है, मोम। वो मोम आपको थोड़ा सा ले लेना है, थोड़ा सा टुकड़ा ले लेना है मोम का, और देसी घी ले लेना है दोस्तों। वो दोनों एक ही में गर्म करके उसका पेस्ट बना लेना है, और जो पेस्ट निकलेगा दोस्तों बन के, उसको आपको अप्लाई करना है दिन में दो तीन बार। जो जगह फटी है वहाँ पे यूज करना है दोस्तों, दो दिन में दो तीन बार यूज कीजिए और बिल्कुल रिलीफ मिल जाएगा आपको। और दोस्तों जो बिवाइया और दूसरा है दोस्तों, बिवाई के खुरदरे चर्म को किसी पत्थर पे जो है उसको रगड़िए, रगड़ने के बाद में उसको थोड़ा साफ़ तौलिया से साफ़ कर लीजिए और एकदम क्लीन करके स्वच्छ करके दोस्तों आपको उस पर एक अरंड आता है, रेण बोलते हैं उसको, उसका पौधा होता है और हमारे स्क्रीन पे देख दिख भी रहा होगा, पौधा और तेल दोनों दिख रहा होगा दोस्तों। तो वो आपको ले आनी है मार्केट से और वो दो तीन टाइम दिन में जो जगह जगह फटी हुई है उस पर आप लगाएं, दो तीन बार अप्लाई करें उस पर, आपको रिलीफ मिलेगा दोस्तों। और पेट में कब्ज़ ना रहने दें दोस्तों। और उसके बाद में दोस्तों एक सरफोंका आता है, सरफोंका, उसका पत्ता ले आइए आप, हमारे स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको, तो आप उसका पत्ता ले लीजिए दोस्तों और वो उस पत्ते को पीस कर उसका पेस्ट बना लीजिए और वो पेस्ट आपको दिन में दो तीन बार, दो बार कम से कम लेप लगाना है दोस्तों। जिस जो जगह फटी है उसी जगह पे लेप लगाएं, उससे भी आपको हंड्रेड परसेंट रिलीफ मिलेगा दोस्तों। और अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कमेंट करें, दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके दोस्तों। दूसरे को हेल्प देना चाहिए दोस्तों, अच्छी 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 बात होती है, तो इसलिए शेयर करें। किसी का आपके वजह से भला हो जाए दोस्तों तो इससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती, इसलिए अपने दोस्तों को भी शेयर करें, क्या पता किसी को ये बीमारी हो, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें दोस्तों। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। और आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।